सर्दियों के समय में छोटे छोटे बच्चों को यदि बार बार नज़ला होता है, सर्दी जुकाम, खांसी वगैरह होती है और उनका किलकिलाना है, उनका बतियाना है, यदि गुमसुम सा हो गया है तो यह तेल जो मैं आज बताने वाली हूँ, उस तेल को आप ज़रूर बनाइए। और इस तेल की मालिश करने से आप यकीन नहीं मानेंगे, बच्चे को पूरी सर्दी के टाइम भर बिल्कुल भी सर्दी जुकाम, खांसी, नज़ला कुछ भी नहीं होगा और बच्चा आपका स्वस्थ रहेगा। आपको महंगी महंगी दवाइयाँ या डॉक्टरों के चक्कर आपको नहीं लगाने होंगे। तो यह दादी नानी के ज़माने का तेल है, जब कोई ब्रांड नहीं चलता था, जब यह घरेलू तेल से ही हमारी दादी नानी लोग हमारी मालिश किया करती थी और आज भी बहुत से लोग इस तेल पर विश्वास करते हैं। तो इस तेल की मालिश यदि आप अपने बच्चों को करते हैं, यानी कि छाती में लगाएंगे, पीठ में रगड़ेंगे, तो बच्चा आपका हेल्दी रहता है, स्वस्थ रहता है, क्योंकि इस तेल में गर्माहट होती है, आयुर्वेदिक गुण होते हैं जो सर्दी और नज़ले से, कितनी भयंकर सर्दी हो उससे बचाते हैं। इस तेल की मालिश यदि आप अपने बच्चों को करते हैं तो बच्चों की मांसपेशियाँ और हड्डियाँ मजबूत होती हैं। यदि इस तेल को आप रात में सोते समय और दिन में भी बच्चों की जो गद्दी होती है, जिसे हथेली बोलते हैं, और पैर के पंजे, इन पर आप इसको हल्के हल्के हाथों से मालिश करते हैं और जब हाथ पैर गर्म हो जाएं तो आप मोजे पहना दें तो बच्चों को सर्दी लगने का डर बिल्कुल भी नहीं होता है। रात में सोते समय पीठ पर और छाती पर और गद्दी और जो पैर के पंजे होते हैं इस पर ज़रूर मालिश करनी चाहिए। बच्चों के सिर में यदि आप मालिश करते हैं, तलवा में इस तेल को थोड़ा सा रख दें मालिश करके, और उसके बाद दो चुटकी के लगभग आपको हल्दी रखना है, तो इससे बच्चों को तलवे से मतलब जो सर्दी घुसती है तो वो सर्दी लगने का डर बिल्कुल भी नहीं रहता है। तो इस तरीके से आप बच्चे की मालिश करेंगे तो आपके बच्चा स्वस्थ रहेगा, उसे सर्दी जुकाम नहीं होगा। यहाँ पर देखिए तेल बनाने के लिए हमने चूल्हे को जला लिया है, आग को, और यहाँ कढ़ाई रख दी है। यदि आपके पास तिल का तेल है तो ठीक है, नहीं तो आप सरसों का तेल भी ले सकते हैं। सरसों का तेल भी मालिश के लिए अच्छा होता है। जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है, यदि आपने हमारे चैनल Aasan Pal को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप जल्दी से जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर देखिए आधी चम्मच के लगभग हमने मेथी दाना लिया है। ये जो तेल हम बना रहे हैं ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और ज़्यादा इसमें दिक्कत और मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ती। यहाँ पर सात आठ कली हमने छील कर लहसुन की ले ली हैं और आप चाहें तो सेंगा भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने पतली पतली काट ली है। ये देखिए मध्य आंच पर हमें इसे पकाना है। आधी चम्मच के लगभग मैंने यहाँ अजवाइन ले ली है। यदि इस तेल की मालिश आप बड़ों को भी करते हैं तो जो बड़ों को या ना बुज़ुर्गों को थकान होती है या दर्द होता है बादी की वजह से या उम्र की वजह से, तो उसमें भी राहत मिलती है, लेकिन आपको रेगुलर लगाना होगा। यहाँ पर देखिए दो से तीन चुटकी के लगभग हमने यहाँ हींग ली हुई है। तो ये सब चीज़ें शरीर को गर्माहट देती हैं, बादी को मारती हैं। यदि यह तेल आप कान में बच्चों की या बड़ों के डालते हैं तो कान का दर्द है या मैल है जो जम गया है तो वो फूल जाता है और निकलने में कोई दिक्कत नहीं होती है। यहाँ पर देखिए मद्दी मद्दी आंच पर हमने तेल को पका लिया है।
यदि आपके घर में बच्चा थोड़ा बड़ा है, समझदार है, तो आप ये कलियाँ हैं जो लहसुन की, ये निकाल सकते हैं और बच्चे को खिला सकते हैं। तो इससे सर्दी खांसी में बहुत आराम मिलता है। इसके अलावा यह तेल बहुत काम का होता है, दादी नानी के ज़माने का तेल है और इसमें कोई नुकसान नहीं है, ना ही कोई इसमें किसी से पूछते हैं तांच की ज़रूरत है। यह तेल से बहुत ही हेल्दी होता है और शरीर को गर्माहट देने वाला होता है। तो आपके घर में छोटे बच्चों हों या बुज़ुर्ग हों तो यह तेल ज़रूर बनाइए और बताइए कि इसका रिज़ल्ट आपको क्या मिला है। इससे बच्चे की आपकी ज़रूर सुरक्षा होगी, बच्चे आपका हंसता खेलता रहेगा। बशर्ते आपको जब भी तेल ये लगाना है, मालिश करना है, तो आपको हल्का सा ये गुनगुना करना होगा।